दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया की पड़ताल करते हुए एक बात बहुत साफ नजर आती है कि विश्व मानचित्र पर घटनाएं बहुत तेजी से घटित हो रही हैं। आज आपके साथ जिन तीन घटनाओं पे हम चर्चा करने जा रहे हैं वह विश्व के अलग-अलग हिस्सों से ताल्लुक रखती हैं, रिश्ता रखती हैं, लेकिन बात एक ही कहती हैं कि विश्व कूटनीति बहुत डायनामिक है। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे UK के प्रधानमंत्री Boris Johnson की, उन पर गहराए गहरे संकट की। उनके दो करीबी मंत्रियों ने इस्तीफा दे दिया। ऋषि जो वित्त मंत्री और साजिद जो स्वास्थ्य मंत्री थे, उन्होंने जो इस्तीफा दिया है वो बहुत अहम इसलिए है क्योंकि वे Boris Johnson के बहुत करीबी माने जाते थे और जब जब प्रधानमंत्री पर संकट गहराया था वे उनके पक्ष में खड़े हुए थे। लेकिन इस बार मामला बहुत गहरा है, संकट बहुत तगड़ा है। यहां पर ब्रिटेन की जो पूरी राजनीति है उसमें जो खलबली है वह इस बात पर है कि वहां पर Boris Johnson को जिस तरह का डेकोरम रखना चाहिए था, जिस तरह की पारदर्शिता रखनी चाहिए थी, उसकी उन्होंने अवहेलना की। उन्होंने फरवरी में चीफ विप बनाया क्रिस पिंचर को, जिनके ऊपर मिसकंडक्ट की रिपोर्ट थी। और जब प्रधानमंत्री ने पब्लिकली माना कि यह मिसकंडक्ट उन्हें पता था, माफी मांगी, ठीक कुछ ही मिनटों में यह दोनों लोग इस्तीफा देते हैं। इनके इस्तीफे देने के बाद राजनीति किस तरफ बढ़ेगी, इस पर हम चर्चा करेंगे। दूसरी खबर सीधे Ukraine युद्ध से रिश्ता रखती है। यहाँ पे जो खबरें आ रही हैं उससे पता चल रहा है कि रूस Donbas इलाके में अपनी बढ़त को लगातार मजबूत कर रहा है। Luhansk वाले इलाके में तकरीबन उसका कब्जा स्थापित हो गया है। और यह खबर इसलिए बहुत अहम है क्योंकि यह पूरा युद्ध जब शुरू हुआ था तब Donbas इलाका, जहां बड़ी संख्या में रूसी बोलने वाले लोग रहते हैं और वहां पे जो रेबल्स हैं वो लंबे समय से स्वायत्तता की मांग कर रहे थे, और इस तरह से इस इलाके में रूस की बढ़त का बहुत गहरा अर्थ है। और तीसरी खबर अफ्रीकी महाद्वीप से, वहां के बारे में जो खबरें आई हैं, जो इंटरसेप्ट की रिपोर्ट है, वह बता रही है कि अमेरिका किस तरह से अपना गुप्त एजेंडा यहां पर अपनी लूट को जारी रखने के लिए, न्यू कॉलोनिज्म को स्टैब्लिश करने के लिए चला रहा है। यह खबरें कम से कम एक बात साफ कर रही हैं कि जो लूट का पूरा सिलसिला चल रहा है उसमें कितनी चीजें भीतर ही भीतर युद्ध के तौर पर अमेरिका या यूं कहें यूरोप भी उसमें जो शामिल है वह अपने एजेंडे को आगे बढ़ा रहा है।
आइए इन तीन खबरों पे हम बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से और जानने की कोशिश करते हैं कि इन खबरों के पीछे की कहानियाँ क्या हैं। प्रबीर, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि UK, ब्रिटेन में जो डेवलपमेंट हुए हैं, Boris Johnson के दो अहम मंत्री क्रिस पिंचर को लेकर जिस तरह से उन्हें प्रमोट किया था, जबकि उनके ऊपर एलिगेशंस, बहुत सीरियस एलिगेशंस थे, जिनको छुपाने की कोशिश की थी Boris Johnson ने। जैसे ही Boris Johnson ने पब्लिकली माना कि यह उनसे गलती हुई, उन्हें चीफ विप बनाया गया था पिंचर को, जबकि उनके ऊपर सेक्सुअल असॉल्ट का मामला था। ये जो डेवलपमेंट है, ये Boris Johnson और UK की जो गवर्नमेंट है उस पर क्या असर डालेगा?
देखिए, Boris Johnson काफ़ी दिनों से घायल है, काफ़ी तरह कमज़ोर पड़ रहे थे। उनके खिलाफ अंदरूनी प्रस्ताव भी लाया था उनको नो कॉन्फिडेंस का अपने पार्टी के अंदर, तो वो तो उसमें निकल गए थे, थोड़े मामूली वोट से निकल गए थे। पर जो बुनियादी सवाल Boris Johnson को लेके है कि वो डिपेंडेबल नहीं है, रूल्स फॉलो नहीं करते, जो पब्लिक ऑफिस की जो डिमांड है उसको फॉलो नहीं करते। और टेन डाउनिंग स्ट्रीट में उन्होंने पार्टियाँ की उस वक्त जो कि पूरे देश को लॉकआउट लॉकडाउन में रखा था, और जिस लॉकडाउन में लोग बाहर जाना उनके लिए संभव नहीं था, पार्टी तो बहुत दूर की बात है। तो ये जब उन्होंने किया था तब बहुत क्रिटिसिज्म हुई थी इसकी, उन्होंने कहा कि गलती हो गई, नहीं करना चाहिए था, पर उसकी जो फॉल आउट है वो अभी भी चल रहा है। उनके खिलाफ बहुत सारे और भी चीजें आ रहा है, एक क्रिमिनल कंप्लेंट की तरफ भी ये जा रहा है, तो वो ऑलरेडी इनसे कमजोर पड़ गए थे। ये कह सकते हैं कि आखिरी शायद स्ट्रॉ होगा जिसमें ऊँट बैठ जाएगा, जो कहते हैं लास्ट स्ट्रॉ on the camel's back.
ताबूत में आखिरी कील,
तो ये होने की संभावना शायद है, क्योंकि जिस तरह से उनके क्लोज कॉन्फिडेंस कह सकते हैं दो senior ministers, health health minister और फाइनेंस मिनिस्टर सुनक, जो दोनों रिजाइन किए हैं एक ही साथ, करीब करीब कुछ मिनटों के अंदर उनकी रेजिग्नेशन आई है, और भी लोग इस तरह से जाना शुरू किए हैं।
फाइनेंस मिनिस्टर,
इसको देख के लगता है कि Boris Johnson की शायद इस बार बचना मुश्किल है। पर इंग्लैंड, ब्रिटानिया की, यूनाइटेड किंगडम की राजनीति पे क्या असर पड़ेगा देखनी देखनी पड़ेगी, क्योंकि ये अगले इलेक्शन में फल इसका मिलेगा। अगर Boris Johnson जाता है और कोई प्राइम मिनिस्टर होता है, कंजर्वेटिव पार्टी के अंदर ही उनका अभी भी मेजॉरिटी है, अगला इलेक्शन में Boris Johnson का ये जो रवैया रहा उसका मासूल जो है उसका कीमत शायद कंजर्वेटिव पार्टी को चुकाना पड़ेगा, क्योंकि वो इलेक्शंस बड़े बुरी तरीके से जो बाई इलेक्शंस हार रहे हैं, तो उसका आ, क्या कहते हैं संकेत अभी अभी ही मिल रहा है।
जी, तो ऋषि और साजिद का क्या असर पड़ेगा ये आने वाले दिन में हम देखेंगे। अब हम चलते हैं Ukraine संघर्ष की तरफ। वहां पर जो तस्वीर सामने आ रही है कि रूस जिन इलाकों में अपनी बढ़त हासिल करने के लिए लंबे समय से संघर्ष कर रहा था, वहां उसने प्रगति हासिल की है। कुछ इलाकों पे उसका दबदबा है और बाकी जगहों पे संघर्ष बहुत तेज हुआ है। आगे आपको लगता है किस तरफ रूस बढ़ेगा?
देखिए, हम यहाँ पर बार बार इसको कह चुके हैं कि हम एक मिलिट्री एनालिसिस नहीं करने वाले हैं, वो हम लोगों की काबिलियत नहीं है, वो हम छोड़ देते जो जंग को स्टडी करते उनका जो कहना है नहीं कहना है। एक बात तो साफ है कि रूस की आपने जो कहा Luhansk प्रदेश में, प्रोविंस में, उनकी करीब करीब पूरा Luhansk प्रोविंस उन्होंने कब्जा कर लिया है। दो शहरों जो बाकी था उसका पिछले एक हफ्ते में उनको कब्जे में लाया है। और इस वक्त जो है उनकी आगे की दिशा क्या होगा, क्या खारकोव की तरफ जाएंगे, क्या आप Donetsk जो दूसरा प्रदेश है जिसका 50% अभी भी Ukraine के कब्जे में है, जहाँ पर वहाँ पर काफी रेजिस्टेंस पहले से Ukraine के बारे में है, उनके वहाँ पर उनके खुद की शक्ति है, लोकल फोर्सेस है, मिलिशियाज है जो लड़ रहे हैं रूस के साथ मिलके Ukraine के खिलाफ, तो वो इस लड़ाई में क्या होगा देखने की बात है। पर दिशा क्या होगा रूस का इस वक्त साफ नहीं है। लगता है कि Donbas रीजन को पूरा कब्जा पहले करेंगे, इसके बाद अगला उनकी क्या लाइन होगी, किधर वो जाएंगे, वो देखने की जरूरत है। तो जैसे मैंने कहा कि क्रिस्टल बॉल लेके भविष्यवाणी करना जो है, खास तौर से इसकी सामरिक संघर्ष में, मिलिट्री वॉर में, ये हम इसमें नहीं करना चाहते हैं। पर यह बात जरूर है कि एक भारी जीत माननी पड़ेगी रूस की, रूस की है, क्योंकि रूस ने कहा था Donbas को हम प्रोटेक्शन देंगे, उसकी इंडिपेंडेंस हम रिकग्नाइज करते हैं, और इसके बाद ही जंग शुरू हुआ था। तो उस रिकग्निशन का एक फल कह सकते हैं कि Donbas को Ukraine के हाथ से मुक्त करना है। और लगता है कि ये जिस तरह से यूक्रेनियन फोर्सेस ने एक तरफ से कोलैप्स किया Luhansk में, तो उसको देखते हुए देखना पड़ेगा दूसरे जो 50% अभी भी Donetsk प्रदेश का उनके कब्जे में है, तो उस पर क्या रेजिस्टेंस होता है और किस तरह उसको रूस उस पर आगे बढ़ते हैं, ये देखने की जरूरत है।
ये कहना है कि अभी Ukraine का रेजिस्टेंस पूरी तरह से कोलैप्स कर गया, संभव, ये कहना गलत होगा। ये कहना कि रूस जो है बहुत धीरे से बढ़ रहा है, ये भी कहना गलत होगा, क्योंकि रूस अपने लक्ष्य में लगता है जिस तरह से उनकी सामरिक नीति बनाई हुई है कि धीरे से आर्टिलरी बॉम्बार्डमेंट के बाद आगे चलेंगे, वो लगता है अभी भी उसी रास्ते पे जारी है। तो बड़ा कोई मुझे नहीं लगता अभी कि बहुत जल्दी ही कुछ बहुत बदलाव सामरिक मैप में दिखाई पड़ेगा, मिलिट्री मैप में दिखाई पड़ेगा, पर रूस की अग्रगति, उसकी आगे बढ़ना ये इस वक्त दिखाई पड़ रहा है और वो थोड़ा सा तेज पड़ रहा है।
यहाँ हम अपने दर्शकों को ये याद दिलाना चाहेंगे कि ये जो इलाका है, जिस इलाका के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, जो नक्शा दिखाई भी दे रहा है, ये वो इलाका है जहाँ पर रूसी बोली जाती है और रूस के समर्थन में या रूस के साथ खड़े हुए रेबल्स का एक लंबा इतिहास रहा है। तो क्या ऐसी खबरें हैं कि जो ये रेबल्स यहाँ पे लंबे समय से रहे हैं, जिनको रूस पहले समर्थन देता रहा है, उनको मान्यता देता रहा है, वे एक अहम भूमिका इस रीजन में रूस के साथ निभा रहे हैं क्या?
देखिए, रूस को उनकी मान्यता बहुत अभी थोड़े दिन पहले ही दिया है। रूस चाहते थे मिन्स्क अकॉर्ड्स के जरिए ये सेटल हो, उनकी लोकल ऑटोनॉमी मिले, पर वो अलग ना हो Ukraine से। ये रूस की पोजीशन 2014 में था, जबकि दो बार लड़ाई हुई थी वहां पर, तो उस पे और Donbas की अपनी जो सामरिक शक्ति है उन्होंने वो लगता है Ukraine आर्मी का ही एक पार्ट जो रूसी स्पीकर्स है, जो इस अपने आप को रूसी आइडेंटिफाई करते हैं, तो वो उस लगता है तोड़ के आके इस रेजिस्टेंस को शुरू किया था, जिसके बाद Donbas की लोग भी इसमें कुछ शामिल हुए और ये जो है रूस के साथ मिल के ये इस जंग में शिरकत कर रहे हैं। तो ये तो इसकी भूत है, भविष्य क्या है वो देखनी पड़ेगी। पर पुतिन का साफ कहना था कि ये रीजन को इंडिपेंडेंस देना, इंडिपेंडेंस रिकग्नाइज रूस करता है और इस, इसको हम प्रोटेक्ट करेंगे, दोनों चीज कहा था। ये पहले इस जंग के पहले रूस इस तरह से नहीं कहा था, तब वो कह रहे थे मिन्स्क अकॉर्ड्स को लागू करना किया जाए, जिसमें ऑटोनॉमी की बात थी, इंडिपेंडेंस की बात नहीं थी।
जी, अब हम बढ़ते हैं एक दूसरे महाद्वीप, दूसरे कॉन्टिनेंट की तरफ, Africa की तरफ। वहाँ पे जो खबर आई है, जो इंटरसेप्ट की पूरी रिपोर्ट है, उससे बहुत सी ऐसी चीज़ें जिनके बारे में अभी तक दूसरे ढंग से हम बात कर रहे थे, उसमें ऐसी सीक्रेट मिशंस के बारे में संकेत मिलता है जिसे अमेरिका चलाता रहा है लंबे समय से, और जो नक्शा इस समय स्क्रीन पर हम शेयर कर रहे हैं उससे भी पता चलता है कि किन-किन जगहों पे अमेरिका और जो फ्रांस है उसके मिशंस चलते रहे हैं। ये जो खुलासा है या यूँ कहिए कि ये जो नक्शा है प्रबीर, ये क्या बताता है हमको?
देखिए, Africa एक बहुत ही अहम भूमिका दुनिया में इस वक्त निभा रही है। इसकी पॉपुलेशन करीब 1.4 बिलियन के लगभग है। तो ए, ए, एशिया के बाद सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट पॉपुलेशन एरिया की तरफ़ से यही है। तो इसको देखते हुए और इसकी जो खनिज संपदा है ये देखते हुए दुनिया में Africa की आगे भी एक अहम भूमिका होगी। पर Africa की इतिहास जो रहा है कॉलोनियल इतिहास, इसमें जो कॉलोनियल शक्तियाँ थी वो ब्रिटेन, ब्रिटानिया और फ्रांस, ये दो मुख्य कॉलोनियल शक्ति थी। स्पेन भी थी, पोर्टुगल भी थी, पर बाद में वो कमज़ोर पड़ गए थे। पर अभी भी Africa में मुख्य जो कलो नियो कॉलोनियल जिसे कहते हैं भूमिका पालन करते हैं वो फ्रेंच और ब्रिटानिया ही है, ब्रिटेन ही है। यही दो मुख्य रोल प्ले करते हैं। पर यूनाइटेड स्टेट्स पिछले 30-40 साल से अपना रोल बढ़ा रहा है और वो कुछ एकदम साफ़ है। वो कह रहे हैं हमारे यहाँ यहाँ पर बेसिस है, उसकी मैप्स है, उसको कहते हैं डिक्लेयर्ड एंड्योरिंग बेसिस उनकी भाषा में। अमेरिकी भाषा भी, मिलिट्री भाषा भी अजीब गरीब है। एंड्योरिंग बेसिस और है नॉन एंड्योरिंग बेसिस, दोनों की लिस्ट है। अब जो ये इंटरसेप्ट का जो खबर आई है इससे साफ़ है, इसके पहले भी इस तरह की खबरें इंटरसेप्ट छापा है, दूसरे जगहों पे भी आई है कि वहाँ पर अनडिक्लेयर्ड वॉर एक वो चला रहे हैं, जिन इनके साथ मिलके चला रहे हैं, जिनके बारे में बड़े आ, सवाल है ह्यूमन राइट्स वायलेशन की, और बहुत इस तरह की सवाल है कि बच्चों को मारा है, औरतों को मारा है, जो इन इस तरह की शक्तियों के साथ मिलके जॉइंट ऑपरेशंस कर रहे हैं। ये तो उनको पैसा दे रहे हैं अपना ऑपरेशंस करने के लिए। तो करीब 300 मिलियन 325 मिलियन डॉलर की इसकी बजट थी पिछले तीन चार साल में। तो हमारे अगर रुपीस पे काउंट करें तो करीब ढाई हज़ार करोड़ के पास हो जाता है। तो ये देखते हुए, ये सब देखते हुए अमेरिका का न्यू कॉलोनियल दखल अंदाजी Africa में, खास तौर से वेस्ट Africa, सेंट्रल Africa में काफ़ी बढ़ा है। और ये इसीलिए भी बढ़ा है क्योंकि आप जो पूछ रहे थे फ्रांस के बारे में, फ्रांस कमज़ोर पड़ा है पिछले पंद्रह बीस साल। वो अब स्वीकार कर रहा है कि अकेले वो वेस्ट Africa को संभाल नहीं पाएगा।
इंपीरियलिस्ट ताकतों के तरफ से, नियो कॉलोनियल जो उनकी रुझान है उसको फुलफिल नहीं कर पाएंगे, इसलिए अमेरिका की मदद चाहिए। और फ्रांस कुछ हद तक एक्सपोज भी हो चुका है, उसकी माली में उनको कहा गया है अब चले जाइए यहाँ से। उनकी जो फ्रैंकोफोन Africa में उनकी करेंसी अभी भी फ्रांस के कंट्रोल में है, पेरिस की कंट्रोल में है। और इसके साथ साथ उनकी जो फाइनेंशियल कंट्रोल रहा है वेस्ट Africa, सेंट्रल Africa के तरह के ऊपर, कि आठ देश वेस्ट Africa की, छह देश सेंट्रल Africa की, उनकी बजट, उनकी करेंसी पेरिस से कंट्रोल होती है। इसके लेके भी काफी सवाल आ रहे हैं। तो लगता है कि फ्रांस जो कमजोर पड़ रहा है, धीरे धीरे वो अमेरिका को वो चीजें जॉइंटली करना चाहते, अकेले करने की उसकी क्षमता नहीं है। इसीलिए अमेरिका का फुटप्रिंट लगता है इस वक्त Africa का, Africa के अंदर काफी बढ़ा है।
जी, जिस बात की तस्दीक ये मैप कर रहा है, इस मैप के ज़रिए कम से कम ये पता चलता है कि अफ़्रीका के किन-किन हिस्सों में उनके मिशंस चल रहे हैं, जो कुछ डिक्लेयर्ड हैं और कुछ अनडिक्लेयर्ड हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जिसकी तस्दीक ये तीनों खबरें करती हैं कि एक तरफ विश्व मानचित्र पे जो लूट की खबरें हैं, जो न्यू कॉलोनिज्म है, वह किस तरह से उन ताकतों से मिलता है जो युद्ध चाहते हैं, और वहीं दूसरी तरफ जो लोग नैतिकता की बात करते हैं, दुहाई करते हैं, वे पर्दे के पीछे किस तरह से अनैतिक एजेंडा को आगे बढ़ाए रखते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है तमाम खबरों पे और ख़ास तौर से अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर पैनी निगाह के साथ-साथ उनके पीछे की कहानियों की पड़ताल करना, जो हम आपकी मदद से करते हैं इस कार्यक्रम में। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।